Bonjour mes étudiants, vous allez bien? तो आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे अगर किसी से पूछना है कि तुम्हारे लिपस्टिक का कलर क्या है, तुम्हारी बाइक का कलर क्या है, तुम्हारी बुक का कलर क्या है, तो उसको हम लोग फ्रेंच में कैसे पूछेंगे। तो फर्स्ट एग्जांपल देखो, अगर पूछना है कि बाइक का कलर क्या है तो फ्रेंच में कैसे बोलेंगे? De quelle couleur est le vélo? De quelle couleur est le vélo? सबसे पहले एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन का ऑपरेशन करते हैं कि ये क्वेश्चन बना कैसे है। देखिए, दो इसका मतलब क्या है? ऑफ। कैल इसका मतलब क्या है? व्हाट। कूलर इसका मतलब क्या है? कलर। ए ये क्या है? इज। लो ये क्या है? द। वेलो इसका मतलब क्या है? बाइक। सो इकट्ठे क्या बन गया? द कैल कूलग़ ए ल वेलो। अब पूछना है कि मोबाइल का कलर क्या है जिसके ऊपर आप टिकटॉक चलाते रहते हो। ओके, तो फ्रेंच में क्या बोलेंगे? De quelle couleur est le téléphone mobile? De quelle couleur est le téléphone mobile? अब आप देखो इसका जो फॉर्मूला है वो भी सेम ही है, वो क्या है? द कैल कूलग़। अब जो मेरी वीडियो देख रहे हैं ना, कईयों को तो ये लग रहा है मैंने पिंक लिपस्टिक लगाई है, कईयों को लगता है कि मैंने रेड लिपस्टिक लगाई है। अब आप पूछना चाहते हो कि लिपस्टिक का कलर क्या है, तो फ्रेंच में कैसे पूछना है? De quelle couleur est le rouge à lèvres? De quelle couleur est le rouge à lèvres? चलो अब इतना तो क्लियर हो गया कि अगर मुझे कलर के बारे में पूछना है तो कैसे पूछना है, द कैल कूलर ए ल वेलो। अब हम सीखेंगे कि इसका आंसर हम लोग किस तरीके से दे सकते हैं। अब मुझे कहना है कि जो बाइक है ना मेरे पास वो कौन सी है, ग्रीन कलर की है, तो फ्रेंच में क्या बोलेंगे? Le vélo est vert. Le vélo est vert. अब मुझे पता है यहाँ पे आप कंफ्यूज हो कि मैंने साइकिल की पिक्चर लगाई है, बात तो मैं बाइक की कर रही हूँ। मैं आपको एक, एक इंटरेस्टिंग सी बात बताना चाहती हूँ। क्या है कि जैसे अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में जो लाइक साइकिल्स होते हैं उनको वहां पे बाइक बोला जाता है, और हमारे यहाँ पे क्या है कि जो लाइक वो है अपना स्प्लेंडर है, <laughs> ओके, यामा है, जो ऐसे करके चलाते हैं हम लोग, उनको क्या बोलते हैं? मोटर बाइक। बट तकरीबन हमारे यहाँ पे बाइक बोलते हैं।
वो क्या है? मोटर बाइक है। उसके बाद किसका कलर पूछा था? मोबाइल का। वो क्या था? De quelle couleur est le téléphone mobile. और मुझे पता है कि जो मेरे पास मोबाइल फोन है उसका जो कलर है वो ब्लैक है, तो कैसे बोलेंगे? Le téléphone mobile est noir. Le téléphone mobile est noir. उसके बाद क्वेश्चन किया था कि जो लिपस्टिक है इसका कौन सा कलर है, तो मैंने बोलना है जो लिपस्टिक का कलर है वो पिंक है, तो फ्रेंच में क्या बोलेंगे? Le rouge à lèvres est rose. Le rouge à lèvres est rose. Le rouge à lèvres est rose. अब आगे कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। अगर मैंने पूछना है कि पजामा का कलर कैसा है जो मैंने <laughs> पहना हुआ है, आपको तो दिख ही नहीं रहा, ओके, तो उसको क्या बोलेंगे? De quelle couleur est le pyjama. और मैंने बोलना है कि जो पजामा पहन रखा है वो ब्लैक कलर का है, तो कैसे बोलेंगे? Le pyjama est noir. Le pyjama est noir. So my friends, अब ये जो मैंने चार सेंटेंसेस लिखे हैं इनमें से आपने एक बात नोट किया होगा कि यहाँ पे मैंने क्या यूज किया है, le, जबकि आपको पता है कि द के लिए फ्रेंच में चार कैटेगरी लगती है। तो ये जो ल है ये किसके लिए यूज होता है? अगर मेरा नेक्स्ट नाउन क्या है, मैस्कुलिन है। अब मैं आपको यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ। देखिए, जब हम इंग्लिश में पूछते हैं तो हम तकरीबन ऐसे पूछते हैं, what's the colour of your phone, what's the colour of the bike, what's the colour of the book, like this. और आंसर हम लोग कैसे देते हैं? It's black, it's orange, it's green, इस तरीके से जवाब देते हैं। उसी तरीके से हम लोग फ्रेंच में भी दे सकते हैं। वो कैसे? देखिए, अगर मेरा नाउन क्या है, मैस्कुलिन है, तो वहां पे मैं कैसे दे सकती हूँ? इले के साथ। फॉर एग्जाम्पल, il est noir, il est bleu, il est orange, il est vert, il est blanc, etc. Now let's practice some more examples.
De quelle couleur est le bracelet? Le bracelet est rouge. De quelle couleur est le comprimé? Le comprimé est blanc. De quelle couleur est le ventilateur de plafond? Le ventilateur du plafond est brun.
De quelle couleur est le lustre? Le lustre est orange. De quelle couleur est le mouchoir de poche? Le mouchoir de poche est blanc. De quelle couleur est le livre? Le livre est gris.
So keep practicing और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। अब मैं यहाँ पे आपको एक बात कहना चाहती हूँ, अगर आपके माइंड में कोई टॉपिक है और आपको कंफ्यूजन है उसके बारे में तो आप मुझे नीचे कमेंट में उस टॉपिक का नेम बता सकते हो। डेफिनेटली मैं उसके ऊपर वीडियो बना के आपकी कंफ्यूजन को दूर करूंगी। Au revoir!